तो स्वागत है भाई आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने चैनल केपीएम फैंटेसी एक्सपर्ट पर। और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए कवर करने वाला हूं जो हैलीबर्टन जॉन्स्टन शील्ड जो न्यूजीलैंड का वुमेन्स का डोमेस्टिक वनडे टूर्नामेंट है, इसके भाई जो मैच है ना आज के दिन दो मैच खेले जाएंगे, ठीक है। और मैच मतलब दोनों सेम टाइम पर खेले जाएंगे, अर्ली इन the morning तीन बजे। और दोनों ही मैचेज की आपके लिए कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैं देने वाला हूँ। अभी अगर इस वीडियो की बात करें तो इस वीडियो में हम पहले मैच की बात करेंगे जो कि खेला जाएगा Wellington Blaze versus Otago Sparks के बीच में। अब इन दोनों ही टीम्स की कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में देने वाला हूं, तो वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक कंप्लीट देख लीजिएगा और वीडियो का कोई भी पार्ट आपको स्किप नहीं करना है, अदरवाइज भाई इसमें आपका लॉस हो सकता है, ठीक है। लेकिन मेरे भाई अगर आप वीडियो को एंड तक देखते हो ना तो ईजिली आप इस मैच में काफी ज्यादा शानदार प्रॉफिट बना सकते हो, तो वीडियो को एंड तक देख लीजिएगा अगर आप इस मैच में सीरियसली इन्वेस्टमेंट करने वाले हो तो, ठीक है। और match early in the morning खेला जाएगा तो हो सकता है अगर आप अभी कॉन्टेस्ट ज्वाइन करोगे ना तो मे बी भाई चांसेस काफ़ी ज़्यादा है कि आपके ओपोनेंट भाई मतलब मॉर्निंग में उठे ही ना और आप वैसे ही कॉन्टेस्ट ईजिली विन कर जाओ, ठीक है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। और यार भाई अभी मैं आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, तीन बजे तक मैं आपके लिए जगूंगा। और जो मेरे साथ टेलीग्राम पर पहले से जुड़े हुए हैं उन्हें पता होगा भाई मेरी तबीयत थोड़ी वीक चल रही है अभी लास्ट दो तीन दिन से, फिर भी मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ ना, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा क्योंकि आपका एक एक लाइक काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करता है आपके लिए और ज़्यादा मेहनत करके अच्छी अच्छी वीडियोज़ बनाने के लिए। अब चलिए भाई बात करते हैं इस मैच के बारे में। मैच खेला जाएगा भाई मॉर्निंग में तीन बजे, ठीक है। और यहाँ पर पॉइंट्स टेबल की बात करेंगे और पॉइंट्स टेबल से भी इंपॉर्टेंट जो टीम की स्क्वाड है ना वो अनाउंस हो चुकी है और वो क्या हुई है सारी चीजें आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले भाई एक बार दोनों टीम्स के लास्ट मैचेस देख लेते हैं कि क्या कुछ यहाँ पर लास्ट मैचेस में दोनों टीम्स ने किया है, ठीक है। वो देखना काफी ज्यादा जरूरी है, ठीक है। तो वेलिंगटन ब्लेज अपना लास्ट मैच भाई यहाँ पर जीत के आ रही है किससे, कैंटरबरी मैजिशियन से, ठीक है। तो यहाँ पर भाई पहले इनकी बैटिंग की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो जेसिका मैकफेडन है ये आपके लिए ओपनिंग करती दिखेंगे और इनके साथ ओपनिंग कौन करेगी भाई, रेबिका बर्न्स। वन डाउन पर भाई जॉर्जिया प्लिम्बर आई थी इस मैच में, लेक कैस्परक टू डाउन आई थी और भाई ये लेक कैस्परस आपको बॉलिंग में भी अच्छा खासा पॉइंट देती दिख जाएंगी, तीन से चार विकेट ईजिली निकाल लेंगी अगर भाई फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग आती है तो, ठीक है। फर्स्ट इनिंग में बहुत इंपॉर्टेंट होती है और सेकंड इनिंग में भी इंपॉर्टेंट रहेंगी, बट सेकंड इनिंग में सी वी सी की दावेदार नहीं रहेंगी, ठीक है। इसके अलावा अगर यहाँ पर भाई बात करें तो थैमसन न्यूटन आपको खेलते दिखेंगे, कैटलिन किंग आपको दिखेंगे, इसके अलावा भाई जो केट चैंडलर है ये आपको दिखेंगे, निकोल बैर्ड आपको दिखेंगे, जारा जेटली दिखेंगी, मेनका सिंह दिखेंगी, इसके अलावा डियाना डोटी आपको दिखेंगी यहाँ से, ठीक है। अब अगर बात करें भाई इनकी गेंदबाजी की तो गेंदबाजी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। गेंदबाजी भी काफ़ी ज़्यादा शानदार रही थी।
और मात्र इक्यावन रन पर सामने वाली टीम को ऑल आउट कर दिया था। यहाँ पर अगर बात करें तो देखिए लेग कैस्परक ने चार ओवर डाले, दो मेडिन और सिर्फ पांच रन दिए भाई बंदी ने और एक विकेट भी निकाल लिया, ठीक है। कैटली किंग की बात करें तो एक ही ओवर में तीन विकेट लेके गई थी। डेना डोटी की बात करें तो भाई दो विकेट इन्होंने निकाले। इसके अलावा जारा जेटली ने एक विकेट निकाला। निकोल बेयर्ड की बात करें तो एक विकेट इन्होंने निकाला। मेनका सिंह यहाँ से विकेट लेस गई थी, ठीक है। अब अगर बात करें भाई यहाँ पर ओटागो स्पार्क्स की टीम की, तो ओटागो स्पार्क्स का भी मैच एक बार देख लेते हैं। तो ये अपने लास्ट मैच में भाई जीत के आ रही है सेंट्रल हिंद से, ठीक है। तो सेंट्रल हिंद की टीम भी काफी वीक है और भाई ओटागो स्पार्क्स की टीम भी ठीक ठाक है, बट अगर ओवरऑल देखोगे ना तो यहाँ पर भाई wellington blaze की टीम थोड़ी सी इनके ऊपर भारी पड़ती दिखेगी। यहाँ पर अगर बात करें तो ओटागो स्पार्क्स की जो सबसे मेन प्लेयर रहेगी ना वो यहाँ से रहेगी कैट एब्राहिम। क्यों रहेगी भाई मेन प्लेयर? क्योंकि एक तो ओपनिंग कर रही है सबसे पहली बात और अच्छी फॉर्म में भी है। दूसरी बात भाई यहाँ पर आपको ओपनिंग के साथ साथ आठ से दस ओवर का स्पेल भी करती दिख जाएंगी, तो जहाँ पर विकेट लेने के भी चांसेस रहेंगे। इवन भाई मेरी टीम की कैप्टनसी मैं इन्हीं को देने वाला हूँ, तो आप ये चीज़ जरूर ध्यान में रखिएगा। कैप्टन आपके वही प्लेयर रखा करो जो ऑलराउंडर हो, ठीक है। या फिर भाई बैट्समैन अगर या फिर बॉलर आप रख रहे हो ना तो प्योरली भाई टॉप नॉच फॉर्म वाले रखा करो, ठीक है। यहाँ से अगर बात करें तो मेरी टीम में कैट इब्राहिम जरूर रहेंगे। सैफरॉन विल्सन को आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो। वहीं अगर बात करें भाई कैट कैटलिन ब्लैकले भाई नंबर तीन पर आपको खेलते दिखेंगे। इसके अलावा लेडन डेविस नंबर चार पर दिखेंगे। पॉली इंग्लिश की बात करें तो ये टीम की विकेट कीपर बल्लेबाज और बहुत ही बेहतरीन बल्लेबाज है। लास्ट सीजन टॉप ऑर्डर में खेला था और भाई इस सीजन वनडे में यहाँ पर खेल रहे हो। हो सकता है जो वुमेन्स का सुपर स्मैश आएगा ना उसमें फिर से ओपनिंग करती नजर आ जाए। इन्होंने भाई तरतालीस रन बनाए। सोफी ग्रे की बात करें तो सोलह रन इन्होंने बनाए। ईडन कार्सन बैटिंग बॉलिंग दोनों कर देगी, दस रन इन्होंने बनाए। एमा ब्लैक ने यहाँ पर पंद्रह रन बनाए। नीचे किसी ने कुछ खास किया नहीं। गेंदबाजी पर आ जाते भाई, गेंदबाजी ठीक ठाक रही थी। एमा ब्लैक की बात करें तो छह ओवर में दो विकेट निकाली बंदी ने। इसके अलावा जेमा एडम्स की बात करें तो छह ओवर इन्होंने भी डाले थे, हालांकि यहाँ से विकेटलेस गई। केट अब्राहिम जैसा कि मैं आपको बोल रहा था दस ओवर में चालीस रन दिए, विकेटलेस गई, लेकिन भाई दस ओवर का स्पेल डालेगी, कभी भी दो से तीन विकेट निकालने की दावेदार रहेंगी। ईडन कार्सन दस ओवर में दो विकेट इन्होंने निकाले। इसके अलावा भाई कैटलिन ब्लैकले की बात करें तो चार विकेट इन्होंने निकाले। सैफरॉन विल्सन ने दो ओवर डाले, इनके कंफर्म नहीं है भाई ये ओवर डालेंगे या नहीं डालेंगे, ठीक है। सोफी एल्डरशा इस मैच में काफी महंगी साबित हुई थी, इसीलिए भाई इनके ओवर कट हो गए थे, अदरवाइज काफी ज्यादा चांसेस है कि इन्हें अपने पूरे ओवर करने को मिलेंगे। अब अगर बात करें भाई यहाँ पर स्क्वाड की, तो स्क्वाड भी मैं आपको दिखा देता हूँ दोनों टीम्स की। सबसे पहले भाई wellington blaze की स्क्वाड एक बार देख लेते हैं यहाँ से। तो रेबेका बर्न्स भाई ओपनिंग करती नजर आ सकती है, मतलब आ सकती क्या भाई, ओपनिंग ही करती नजर आएंगी। इसके अलावा एंटोनिया हैमिल्टन आपको दिखेंगे, कैटलिन किंग आपको खेलते दिख सकते हैं, लेग कैस्परस आपको दिखेंगे, थॉमस न्यूटन आपको दिखेंगे। इसके अलावा भाई जो कैट चैंडलर है ये भी आपको दिखेंगे, ओलिविया बोलियन आपको खेलते दिख सकते हैं। इसके अलावा निकोल बेयर्ड आपको खेलते दिखेंगे, जारा जेटली, मेनका सिंह और जो डियाना डोटी है ये आपको खेलती दिख सकती है। आज आते हैं भाई यहाँ पर ओटागो स्पार्क्स के जो स्क्वाड अनाउंस हुई है एक बार ये और देख लेते हैं, उसके बाद भाई टीम की बात करेंगे।
अब यहाँ पर भाई बात करें तो टीम की कैप्टन रहेंगी लेडन डेविस, जो फैसिलिटी फेलिसिटी लेडन डेविस टीम की कैप्टन रहेंगी। जेमा एडम्स बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। इसके अलावा भाई जो एमा ब्लैक है ये भी बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे। कैटलिन ब्लैकली बैटिंग बॉलिंग दोनों करती नजर आएंगे आपको। वहीं अगर भाई यहाँ पर बात करें तो चलो डेरनेस आपको मेनली बॉलिंग के ऊपर दिखेंगे। केट अब्राहिम टीम की सबसे मेन प्लेयर रहेंगे। इसके अलावा पोली इंग्लिश की बात करें अगेन इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे। बेला जेम्स अगर खेलती है तो बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकते हैं। ओलिविया गेन की बात करें तो मे भी भाई शायद आपको ना खेलते दिखे। मोली लोय आपको खेलती दिख सकती है। इसके अलावा भाई पेज लोजबर लोजनबर्ग आपको खेलते दिख सकते हैं। सोफी ओल्डरनसा और सैफरन विल्सन आपको ओपनिंग या वन डाउन पर खेलती नजर आ जाएंगी। अब अगर बात करें भाई टीम की तो टीम मैं आपको यहाँ से बना के दिखा देता हूँ। अगेन भाई जो फाइनल टीम रहेगी ना वो भाई टेलीग्राम पर ही मिलेगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में और इसी वीडियो के फर्स्ट कमेंट में भी दे दूंगा, तो अभी के अभी जाइएगा और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि बिना टेलीग्राम के विनिंग करना ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इंपॉसिबल है। ठीक है, यहाँ पर wellington blaze की तरफ से जैक मैकफेडन आपको शायद ना खेलती दिखे, नहीं दिखेंगे भाई यहाँ पर जैक मैकफेडन नहीं खेल रही है। ठीक है, और सिलेक्शन आप देखिए सिक्सटी परसेंट है। काफ़ी सारे ओपोनेंट आपके ऐसे मिलेंगे जो इन प्लेयर्स को लेके आएंगे, जैसे भाई सूजी बेट्स हो गई, मैडी ग्रीन हो गई, ये नहीं खेलेंगे। रेबेका बर्न्स इंपॉर्टेंट रहेंगी, सी ब्लेकले इंपॉर्टेंट रहेंगी। इसके अलावा भाई बेला जेम्स की बात करें, अगेन मैं यही बोलूंगा आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगी, ट्राई कर सकते हो। जॉर्जिया प्लिम्बर इस मैच में आपको खेलती दिख सकती है। ठीक है, बहुत ही बेहतरीन प्लेयर है, हालांकि जो मैच खेला उसमें परफॉर्मेंस नहीं आई थी। कैटलिन किंग को अपनी टीम में रखेंगे, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट आपको दे सकती है। ठीक है, यहाँ पर भाई आप देख सकते हो तीन विकेट भी निकाले थे लास्ट मैच में, हालांकि एक ही ओवर डालकर निकाले थे, ज़्यादा बॉलिंग के चांसेस नहीं रहते इनके, बट फिर भी आप इन्हें अपनी टीम में रख सकते हो। ठीक है, अगर आपको एक डिफरेंशियल पिक चाहिए तो सेफ अगर आपको जाना है ना तो जॉर्जिया प्लिम्बर के साथ जा सकते हो। अभी के लिए चलिए मैं कैटलिन किंग को अपनी टीम में रख रहा हूँ। यहाँ पर देखिए सोफी डिवाइन नहीं दिखेंगी, एमेला कैर भाई लास्ट मैच में तो शायद टीम में थी, यहाँ पर नहीं है भाई, एमेला कैर भी नहीं दिखेंगे, एली जेंसन भी नहीं दिखेंगे, और यहाँ से अगर बात करें सोफी डिवाइन भी नहीं खेल रही है। कैट अब्राहिम, लेक कैस्परक, जैमा एडम्स तीनों आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगी, तीनों को आप अपनी टीम में रख सकते हो। यहाँ से अगर बात करें तो ईडन कार्सन शायद इस मैच में खेल रही है भाई, एग्जैक्टली मेरे को थोड़ा सा डाउट है, नहीं है भाई यहाँ पर स्क्वाड में नहीं है, और ईडन कार्सन अभी के लिए नहीं खेलेंगी। तो आप देख सकते हो भाई 68% सिलेक्शन इनका। मेनका सिंह, एमा ब्लैक दोनों इंपॉर्टेंट रहेंगी। जैस कर यहाँ से खेलनी है, डियोना डोटी को आप ट्राई कर सकते हो। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, देखिए यहाँ से अगर पहले जो wellington blaze की टीम है ना तो आप ज़ारा जेटली को ले लीजिएगा, और अगर यहाँ पर भाई पहले बॉलिंग नहीं आ रही वो इनकी wellington blaze वालों की, तो फिर आप अपनी टीम में किसे रख सकते हो, फिर आप अपनी टीम में भाई एक एक्स्ट्रा यहाँ से बैट्समैन लेके चल सकते हो ओटागो स्पार्क्स वालों का, तो जो आपको मतलब स्टार्टिंग में काफ़ी अच्छे पॉइंट दे सकते हैं। और या फिर देखिए जो सबसे सेफ ऑप्शन है ना वो भाई सोफी ओल्डरसा रहेंगे। हालांकि ये सीजन इनके लिए अच्छा नहीं गया है, ये एक बात देखने लायक है, बट आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगी, बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन भाई विकेट टेकिंग गेंदबाज है। बट एक मैच जो खेला उसमें काफ़ी दो ही ओवर डाले थे, बाईस तेईस रन लग गए थे, तो भाई काफ़ी महंगी साबित हुई थी। तो अगर आप चाहो तो सेफ जाना चाहो तो आप ड्रॉप भी कर सकते हो, बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि यार आप इन्हें अपनी टीम में रखना, ठीक है। अभी के लिए मैं ज़ारा जेटली को ले रहा हूं। अगर भाई जो भी टीम पहले बॉलिंग करेगी ना उसी टीम का फाइनल बॉलर मेरी टीम में रहेगा। यहाँ पर wellington blaze अगर पहले बॉलिंग करते हैं तो ज़ारा जेटली रहेगी, otago sparks करती है तो सोफी ओल्डरशाह को रखेंगे, ठीक है। कैप्टनसी की बात करें, नो डाउट कैट इब्राहिम को मैं कैप्टनसी रख देने वाला हूं अपनी टीम की। वीसी की अगर बात करें ना तो वीसी भाई यहाँ से आप या तो देखिए एक प्योर बॉलर को ले सकते हो, बट यहाँ से लेग कैस्परक नंबर चार पाँच पर आपको बैटिंग करके देंगी, प्लस भाई आपको बॉलिंग भी पूरी करके देंगी, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगी, मेरे हिसाब से मस्ट टॉपिक रहेंगी। टीम के प्रीव्यू की बात करें तो आप देख सकते हो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट फाइनल टीम है। कोई भी अगर चेंजमेंट होता है तो सीधी इन्फॉर्मेशन मैं टेलीग्राम पर आपको दे दूंगा। उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलता हूं आपसे मैच टाइम पर टेलीग्राम चैनल पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।